किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच गेहूं की सबसे ऐसी शानदार वैरायटी जिनकी बुआई करने पर आप अपने गेहूं की फसल से बहुत ही अच्छी पैदावार ले पाएंगे। किसान भाइयों, आपको इन पांचों ही वैरायटियों के बारे में संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। इनकी बुआई का समय क्या है, कटने का समय क्या है और किसान भाइयों आपको इनमें कितनी सिंचाई करनी पड़ेगी, कितनी पैदावार आपको इन पांचों ही वैरायटियों से मिलती है और किसान भाइयों इनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कैसी है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। आप वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप एक अच्छी और सही जानकारी ले पाएंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। नंबर पाँच पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है पी वी डब्ल्यू पाँच सौ पचास। आप इसकी बुआई पच्चीस अक्टूबर से लेकर पच्चीस नवंबर तक कर सकते हैं। इसके जो पौधे की हाइट होती है वह मात्र छियासी सेंटीमीटर ऊंची आपको देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, जिस कारण से यह तेज हवा और तेज बारिश में नीचे नहीं गिरती और सीधी खड़ी रहती है, यही कारण है किसान भाइयों को इस वैरायटी से बहुत ही अच्छी बम्पर पैदावार देखने को मिलती है। यह वैरायटी बहुत ही कम समय में मात्र एक सौ चालीस से लेकर एक सौ पैंतालीस दिन में पक कर के तैयार हो जाती है। आपको इसकी बिजाई करते समय पैंतालीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी होगी। किसान भाइयों, आपको इस वैरायटी में पीला रतुआ, भूरा रतुआ या फिर करनाल बंट जैसा कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, यदि इसकी कुछ खासियत की बात करें तो इस वैरायटी में गेहूं का दाना मोटा होता है, काफ़ी वजनदार होता है और इसकी बायला भी काफ़ी लंबी होती है। किसान भाइयों, यदि इसकी कुल पैदावार की बात करें तो आप पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास गेहूँ की वैरायटी से तेईस क्विंटल से लेकर छब्बीस क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। नंबर चार पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है यह बहुत ही शानदार है और बहुत ही अच्छी पैदावार देने वाली है। इस वैरायटी का नाम है डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी। यदि आप इसकी अगेती बुआई करते हैं तो आपको अच्छी पैदावार देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, इसके जो पौधे की हाइट होती है वह एक सौ दो से लेकर एक सौ तीन सेंटीमीटर तक आपको देखने को मिल जाएगी। यह पकने में भरपूर समय लेती है। यह पकने में लगभग एक सौ चालीस से लेकर एक सौ पचास दिन का समय ले लेती है। आपको इस वैरायटी में चार से लेकर पाँच सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ेगी। आपको इसमें बीज की मात्रा चालीस से लेकर पैंतालीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी होगी। इस वैरायटी की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी काफ़ी शानदार है। आपको इस वैरायटी में भी किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। इस वैरायटी में प्रोटीन की मात्रा काफ़ी अच्छी पाई जाती है, जिस कारण से इसकी रोटी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। यदि इसकी कुल पैदावार की बात करें तो आप डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी गेहूँ की वैरायटी से तीस से लेकर बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। किसान भाइयों, नंबर तीन पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है श्री राम सुपर तीन सौ तीन। यह एक अगेती और पछेती दोनों ही प्रकार की वैरायटी है और दोनों ही अवस्था में यह आपको बहुत ही अच्छी पैदावार निकाल करके देती है। आप इसकी बुआई पूरे नवंबर माह से लेकर पूरे दिसंबर माह तक कर सकते हो। किसान भाइयों, यह वैरायटी पकने में बहुत ही कम समय, मात्र एक सौ तीस से लेकर एक सौ पैंतीस दिन का समय लेती है। आप यदि इसकी अगेती बुआई करते हैं तो आपको चालीस किलोग्राम बीज लेना होगा। किसान भाइयों, यदि आप इसकी पछेती बुआई करते हैं तो आपको पचास किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी होगी।
इसके जो पौधे की हाइट होती है वह मात्र अठासी सेंटीमीटर से लेकर 90 सेंटीमीटर तक होती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम हाइट है, जिस कारण से यह तेज हवा और तेज बारिश में नीचे नहीं गिरती। किसान भाइयों, आपको इस वैरायटी में फुटाव काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। एक पौधे से आपको 10 से लेकर 15 कल्ले तक देखने को मिल जाएंगे। इस वैरायटी में आपको हल्के फुल्के रोग देखने को मिल सकते हैं। इसके लिए आपको स्टार्ट में एक फंगिसाइड और एक कीटनाशक का स्प्रे करना होगा, जिससे कि आपको दोबारा से अपने खेत में कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, यदि इसकी कुल पैदावार की बात करें तो आप श्रीराम सुपर 303 गेहूं की वैरायटी से 25 कुंटल से लेकर 30 कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। नंबर दो पर जो हमने वैरायटी रखी है यह बहुत ही शानदार है और बहुत ही ज़्यादा उत्पादन देने वाली है। इस वैरायटी का नाम है डी बी डब्ल्यू तीन सौ सत्ताईस। आप इसकी बुआई 25 अक्टूबर से लेकर 20 नवंबर तक कर सकते हो। किसान भाइयों, यह एक अगेती किस्म है। आपको इसकी बिजाई करते समय 45 किलोग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी। यदि इसके पौधे की हाइट की बात करें तो इसका पौधा मात्र अट्ठानवे सेंटीमीटर आपको ऊंचा देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, आपको यदि सिंचाई की बात करें तो आपको इसमें तीन से लेकर चार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ेगी। यह वैरायटी पकने में भरपूर समय लेती है। 150 से लेकर 155 दिन में यह पक करके तैयार हो जाती है। इस वैरायटी में भी फुटाव काफ़ी अच्छा देखा गया है। यही कारण है किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी बम्पर पैदावार देखने को मिलती है। किसान भाइयों, इसकी कुछ खासियत की बात करें तो इस वैरायटी में गेहूं की जो बाली होती है वह लंबी होती है, दाने में काफ़ी वजन होता है और दूध की मात्रा ज़्यादा बनती है और किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी पैदावार देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, यदि इसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो आपको इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का, चाहे वो पीला रतुआ हो, भूरा रतुआ हो या फिर करनाल बंड जैसा रोग हो, कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। डब्ल्यू तीन सौ सत्ताईस गेहूँ की वैरायटी में प्रोटीन की मात्रा काफ़ी अच्छी पाई जाती है, जिस कारण से इसकी रोटी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। यदि इसकी बुआई की बात करें तो आप इसकी बुआई हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, बिहार, इन सभी राज्यों में कर सकते हो। किसान भाइयों, आप डी बी डब्ल्यू तीन सौ सत्ताईस गेहूँ की वैरायटी से अट्ठाईस क्विंटल से लेकर बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। नंबर एक पर जो हमने गेहूं की variety रखी है यह बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही ज़्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की variety है। आपने इसका नाम तो अवश्य ही सुना होगा। इस variety का नाम है डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन। यह मैदानी क्षेत्र और अन्य सभी राज्यों के किसान भाइयों की पहली पसंद मानी जाती है। बात करते हैं कि आखिर यह किसानों की नंबर वन variety क्यों है। किसान भाइयों, क्योंकि आपको इस variety में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा, चाहे वो पीला रतुआ हो, भूरा रतुआ हो या फिर करनाल बंड जैसा रोग हो। यह रोगों से बिल्कुल ही रेजिस्टेंस बनाई गई है और मात्र तीन से लेकर चार सिंचाई में यह variety पक करके तैयार हो जाती है। आप इसकी बुआई पच्चीस अक्टूबर से लेकर पूरे नवंबर माह तक कर सकते हो। यह variety भी पकने में भरपूर समय लेती है या पकने में एक सौ छप्पन दिन का समय ले लेती है। आपको इसकी बिजाई करते समय पैंतालीस ग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी। यदि किसान भाइयों इसके उत्पादन की बात करें तो आप डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन गेहूँ की variety से पैंतीस क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। किसान भाइयों, गेहूं की फसल रबी सीजन की सबसे ज़्यादा बोई जाने वाली फसल है।
यदि आप इसमें थोड़ी सी लापरवाही कर देते हो या कुछ गलती कर देते हो तो आपकी पैदावार घट जाती है। इसलिए हमने आपको ये पांच ऐसी शानदार वैरायटी बताई है। आप इन पांचों में से किसी एक का चयन करके जो भी आपके क्षेत्र में प्रचलित हो, जो भी आपके क्षेत्र में अच्छा उत्पादन निकाल करके दे रही हो, आप उसी का चयन करें, अन्यथा आप दूसरे वैरायटी का चयन ना करें। किसान भाई, आपको इन पांचों में से यदि आपके क्षेत्र में अच्छी पैदावार देती हो आप उसका चयन करें। ये नहीं कि आपने कोई नई वैरायटी लगा दी तो आपको अच्छी पैदावार तो मिल सकती है, लेकिन उसका उतना ही नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि वह वैरायटी आपके क्षेत्र में ज़्यादा उत्पादन ना दे। इसलिए आप यदि किसी नई वैरायटी का चयन करते हैं तो आप उसको पहले अपने क्षेत्र में लगा लीजिए, एक या दो बीघे में लगाइए, आप उसकी पैदावार देखिए कितनी निकलती है, और यदि अच्छी निकलती हो तो आप अगले वर्ष उसको ज़्यादा बड़े क्षेत्र में लगा सकते हो और अपनी गेहूं की फसल से बहुत ही अच्छी पैदावार ले सकते हो। लेकिन यदि वह वैरायटी आपके क्षेत्र में अच्छा उत्पादन नहीं देगी तो आपको एक या दो बीघे में कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा और बहुत ही कम खर्च आएगा आपको। इसलिए आप जब भी नई वैरायटी का चयन करते हैं तो आप उसको पहले एक या दो बीघे खेत में लगा करके देखिए, जिससे कि आपको उसकी पैदावार का पता चल सके, और तब जा कर के आप उसको बड़े क्षेत्र में लगाइए। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आपको इन पांचों में से जो भी वैरायटी अच्छी लगी हो आप उसकी बुआई करके अपनी गेहूं की फसल से हर साल के मुकाबले में इस साल एक अच्छी और बहुत ही शानदार पैदावार ले सकते हो। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।